Hello friends, welcome to jani talks. तो आज की इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं History के बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न जो कि आपके आने वाले कॉम्पिटिटिव एग्जाम HPSSC clerk और JOIT और अदर HPSSC के एग्ज़ाम के लिए काफ़ी हेल्पफुल होंगे। तो दोस्तों, ये जो सीरीज हमने शुरू करी है ये उसकी बाईसवीं वीडियो है। अगर इससे पहले की इक्कीस क्लासेज आपने नहीं देखी हैं तो आप हमारे चैनल की प्लेलिस्ट में जाकर देख सकते हैं और अपनी तैयारी को बूस्टअप कर सकते हैं। तो दोस्तों चलिए शुरू करते हैं पहले प्रश्न से। First question is the Indus valley people treated with the. Sindhu घाटी के लोगों ने किसके साथ व्यापार किया था? तो दोस्तों सिंधु घाटी के जो लोग थे, यानी कि सिंधु घाटी सभ्यता के जो लोग थे, वो मेसोपोटामियम के साथ व्यापार करते थे। तो इसका ऑप्शन जो सी है वो सही हो जाएगा। दोस्तों जो सिंधु घाटी सभ्यता थी वो मेसोपोटामियम की जो सभ्यता थी उसके समकालीन थी, तो इसका ऑप्शन जो सी है वो सही हो जाएगा। और दोस्तों मेसोपोटामियन जो सभ्यता थी उसमें सिंधु घाटी सभ्यता के लिए मेलुहा शब्द प्रयुक्त हुआ है। अगला प्रश्न है, Purush Sukta is founded in the. Purush Sukta स्थापित है। तो दोस्तों जो पुरुष सूक्त है उसका जो वर्णन है वो है ऋग्वेद में, तो इसका ऑप्शन जो बी है वो सही हो जाएगा। दोस्तों पुरुष सूक्त का जो वर्णन है वो ऋग्वेद के दसवें मंडल में है और जिसमें चतुष्य वर्णक यानी कि चार वर्णों की व्याख्या करी गई है। अगला प्रश्न है, the Indian king who opposed Alexander was. वह भारतीय राजा जिसने सिकंदर का विरोध किया। तो दोस्तों वह भारतीय राजा जो था वो था पोरस, तो इसका ऑप्शन बी जो है वो सही हो जाएगा। सिकंदर भारतीय राजा था जिसने, सॉरी पोरस जो था वो भारतीय राजा था जिसने सिकंदर का विरोध किया था झेलम नदी के किनारे। और दोस्तों ये जो उनके बीच जो युद्ध हुआ था वह वितस्ता का युद्ध या फिर हाइडेस्पीज के युद्ध के नाम से जाना जाता है। अगला प्रश्न है, Mahavira was born in sixth century BC at. Mahavir का जन्म छठी शताब्दी ईस्वी पूर्व कहाँ हुआ था? तो दोस्तों महावीर का जो जन्म था वह पाँच सौ चालीस ईसा पूर्व वैशाली के कुंडग्राम में हुआ था, तो इसका ऑप्शन जो डी है वो सही हो जाएगा, वैशाली। और दोस्तों जो महात्मा बुद्ध थे उनका जन्म लुम्बिनी में हुआ था। अगला जो प्रश्न है, great stupa at Sanchi is in. Sanchi का महान स्तूप कहाँ है? तो दोस्तों जो सांची का महान स्तूप है वो है मध्य प्रदेश में, तो इसका ऑप्शन बी जो है वो सही हो जाएगा, मध्य प्रदेश के विदिशा में है सांची का स्तूप। और दोस्तों इसका जो निर्माण था वो अशोक ने करवाया, अशोक ने करवाया था, जो मौर्य शासक अशोक थे उनके द्वारा करवाया गया था। अगला प्रश्न है, the capital of Satavahana was located at. सातवाहनों की राजधानी कहाँ स्थित थी? तो दोस्तों जो सातवाहन राजवंश था उसकी जो राजधानी थी वो पैठन में या फिर प्रतिष्ठान में स्थित थी, तो ऑप्शन डी जो है वो सही हो जाएगा। और दोस्तों जो सातवाहन राजवंश था इसकी जो स्थापना थी वो सिमुक ने करी थी। अगला प्रश्न है, the third Sangam was held at. तीसरा संगम हुआ था। दोस्तों जो तीसरा संगम हुआ था वो मदुरई में हुआ था, तो इसका ऑप्शन जो ए है वो सही हो जाएगा। और दोस्तों जो पहला संगम था वो भी मदुरई में ही हुआ था।
आपको कमेंट करके बताना है जो दूसरा संगम था वो कहाँ हुआ था। अगला जो प्रश्न है वो है who was the court poet of Samudragupta. Samudragupta के दरबारी कवि कौन थे? तो दोस्तों समुद्रगुप्त के जो दरबारी कवि थे वो थे हरिसेन। तो इसका ऑप्शन जो ए है वो सही हो जाएगा। हरिसेन जो थे समुद्रगुप्त के दरबारी कवि थे। और दोस्तों जो समुद्रगुप्त हैं इनको भारत का नेपोलियन भी कहा जाता है। और नागार्जुन जो नागार्जुन और अश्वघोष जो थे यह कनिष्क की दरबार में रहते थे। अगला जो प्रश्न है, हर्षवर्धना वाज डिफीटेड बाय, हर्षवर्धन को किसने हराया था? तो दोस्तों जो हर्षवर्धन थे उनको चालुक्य शासक पुलकेशिन द्वितीय के द्वारा हराया गया था। तो इसका ऑप्शन ए जो है वो सही हो जाएगा। और दोस्तों ये जो युद्ध था यह नर्मदा नदी के तट पर हुआ था। अगला जो प्रश्न है, Takshashila university was situated in, Takshashila विश्वविद्यालय कहाँ स्थित है? तो दोस्तों जो तक्षशिला विश्वविद्यालय है वो पाकिस्तान में स्थित है। तो इसका ऑप्शन ए जो है वो सही हो जाएगा। और दोस्तों जो तक्षशिला विश्वविद्यालय था यह मौर्य काल में एक प्रसिद्ध अध्ययन केंद्र था। अगला जो प्रश्न है, who built in the Khajuraho temples, Khajuraho के मंदिर किसने बनवाए? तो दोस्तों खजुराहो के जो मंदिर थे वह चंदेलों के द्वारा बनाए गए थे। तो इसका ऑप्शन जो डी है वो सही हो जाएगा। और दोस्तों जो खजुराहो के मंदिर हैं यह मध्य प्रदेश राज्य में है। अगला जो प्रश्न है, who introduce the iqta system, iqta प्रणाली किसने प्रारंभ की? तो दोस्तों इक्ता प्रणाली जो थी वो इल्तुतमिश के द्वारा शुरू करी गई थी। तो इसका ऑप्शन ए जो है वो सही हो जाएगा, इल्तुतमिश। और दोस्तों जो इल्तुतमिश है यह गुलाम वंश से संबंधित हैं और इन्हें ही जो दिल्ली सल्तनत है यानी कि गुलाम वंश है उसका वास्तविक संस्थापक माना जाता है। अगला प्रश्न है, who was called the Akbar of Kashmir, Kashmir का अकबर किसे कहा जाता है? तो दोस्तों जो कश्मीर है उसका जो अकबर है वो जैनु जैनुल अबदीन को कहा जाता है। तो इसका ऑप्शन बी जो है वो सही हो जाएगा। जैनुल अबदीन को उनकी जो नीति थी उनके कारण जैनुल अबदीन कश्मीर का अकबर कहा जाता था। अगला जो प्रश्न है, Kabira was the disciple of, Kabir किसके शिष्य थे? तो दोस्तों जो कबीर थे वो रामानंद के शिष्य थे। तो इसका ऑप्शन ए जो है वो सही हो जाएगा। दोस्तों रामानंद जो थे उनके बारह शिष्य थे। उन बारह शिष्यों में से जो दो थी वो स्त्रियां थी, पद्मावती और सुरसरी। अगला जो प्रश्न है, which Sufi saint was the called Mahmud Ilahi, किस सूफी संत को महबूब इलाही कहा जाता था? दोस्तों जो निजामुद्दीन औलिया थे, शेख निजामुद्दीन औलिया, इनको महबूब इलाही कहा जाता था। तो इसका ऑप्शन सी जो है वो सही हो जाएगा। और दोस्तों निजामुद्दीन जो औलिया थे, जो जो जलालुद्दीन फिरोज खिलजी थे, उनको इन्होंने कहा था कि हनोज दिल्ली दूरस्थ की दिल्ली अभी बहुत दूर है। ये प्रश्न भी पूछा जाता है। Who among the following was an illiterate, निम्न में से कौन अशिक्षित था यानी कि अनपढ़ था? दोस्तों जो मुगल शासक थे उनमें से जो अकबर था वो अशिक्षित था। तो इसका ऑप्शन जो सी है वो सही हो जाएगा, अकबर। अगला प्रश्न है, Shivaji defeated the Mughals in the battle of, Shivaji ने किस युद्ध में मुगलों को पराजित किया था? तो दोस्तों शिवाजी ने सलहार के युद्ध में। ऑप्शन सी जो है वो सही हो जाएगा, सलहार के युद्ध में मुगलों को पराजित किया था। और दोस्तों ये जो सलहार की बैटल हुई थी यह सोलह सौ बहत्तर ईस्वी में हुई थी। और दोस्तों शिवाजी ने सोलह सौ चौंसठ और सोलह सौ सत्तर ईस्वी में दो बार सूरत को भी लूटा था। अगला जो प्रश्न है, who were the first European to reach India for trade? वे प्रथम यूरोपीय कौन थे जो व्यापार के लिए भारत पहुंचे? तो दोस्तों प्रथम यूरोपीय जो भारत पहुंचे थे व्यापार के लिए वो थे पुर्तगाली। तो इसका ऑप्शन ए जो है वो सही हो जाएगा, पुर्तगाली। और दोस्तों प्रथम पुर्तगाली जो भारत आया था वो था वास्को डी गामा चौदह सौ अठानवे ईस्वी में। अगला प्रश्न है, the Vijay Stambh tower of victory at Chittor was built by. Chittor में विजय स्तंभ किसने बनवाया था? तो दोस्तों चित्तौड़ में जो विजय स्तंभ था वह राणा कुंभा के द्वारा बनाया गया था। तो इसका ऑप्शन बी जो है वो सही हो जाएगा, राणा कुंभा ये बनाया था चौदह सौ चौदह सौ अड़तालीस यानी कि फोर्टीन फोर्टी एट में इसका निर्माण कंप्लीट हुआ था। अगला जो प्रश्न है, who converted Sikhs into a martial race? तो दोस्तों किसने सिखों को एक सामरिक जाति में परिवर्तित किया था? तो दोस्तों ये परिवर्तित किया था जो सिखों के अंतिम और दसवें गुरु थे वो थे गोविंद सिंह। उन्होंने सिखों को एक सामरिक जाति में परिवर्तित किया था। ऑप्शन बी जो है वो सही हो जाएगा। अगला जो प्रश्न है, हाथी सिस्टम कंसर्ट। दोस्तों जो हाथी प्रणाली है वो संबंधित है। दोस्तों जो हाथी प्रणाली है वो संबंधित है बॉन्डेड लेबर से, यानी कि बंधुआ मजदूर प्रणाली से। तो इसका ऑप्शन जो ए है वो सही हो जाएगा, बंधुआ मजदूर प्रणाली। अगला जो प्रश्न है, the Fort William College at Calcutta was founded by. Calcutta की फोर्ट विलियम कॉलेज की स्थापना की थी। तो दोस्तों ये करी गई थी लॉर्ड वेलेजली के द्वारा। तो इसका ऑप्शन ए जो है वो सही हो जाएगा, लॉर्ड वेलेजली ने करी थी फोर्ट विलियम कॉलेज की स्थापना। और दोस्तों लॉर्ड वेलेजली ने इसकी स्थापना इसलिए करी थी क्योंकि जो सिविल, सिविल सेवक थे उनकी जो नियुक्ति थी उनको इधर प्रशिक्षण दिया जाता था फोर्ट विलियम में। अगला जो प्रश्न है, Kuka movement was organised by. Kuka आंदोलन आयोजित किया गया था। तो दोस्तों कूका आंदोलन था वह भक्त जवाहरमल के द्वारा आयोजित किया गया था और उन, उसको लीड उनके शिष्य गुरु राम सिंह के द्वारा किया गया था। तो इसका ऑप्शन डी जो है वो सही हो जाएगा। आपको कमेंट करके बताना है दोस्तों जो कूका आंदोलन था ये कब हुआ था। अगला प्रश्न है, the governor general of India during sepoy mutiny was. सिपाही विद्रोह के समय भारत के गवर्नर जनरल थे। तो दोस्तों सिपाही विद्रोह जो है अठारह सौ सतवंजा की क्रांति को कहा जाता है और उस उसमें जो भारत के गवर्नर जनरल थे वो थे लॉर्ड कैनिंग। ऑप्शन ए जो है वो सही हो जाएगा, लॉर्ड कैनिंग। अगला जो प्रश्न है, the founder of Indian Association was. तो दोस्तों जो इंडियन एसोसिएशन थी इसकी जो स्थापना थी वो सत्रह सौ छिहत्तर में एस एन बनर्जी के द्वारा करी गई थी, सुरेंद्र नाथ बनर्जी के द्वारा। ऑप्शन डी जो है वो सही हो जाएगा।
अगला जो प्रश्न है, Shri Aurobindo Ashram is situated in. Shri Aurobindo Ashram कहाँ स्थित है? तो दोस्तों जो श्री अरबिंदो आश्रम है वह पांडिचेरी में स्थित है, तो ऑप्शन डी जो है वो सही हो जाएगा। अगला प्रश्न है, who addressed Gandhi ji as one man boundary force. किसने गांधी जी को वन मैन बाउंड्री फोर्स से संबोधित किया? तो दोस्तों गांधी जी को वन मैन बाउंड्री फोर्स से जो संबोधित किया था वो लॉर्ड माउंटबेटन के द्वारा किया गया था, तो ऑप्शन सी जो है वो सही हो जाएगा, लॉर्ड माउंटबेटन। अगला जो प्रश्न है, who gave the concept of Sampoorna Kranti. संपूर्ण क्रांति की अवधारणा किसने दी थी? दोस्तों जो संपूर्ण क्रांति की जो अवधारणा थी वो जयप्रकाश नारायण के द्वारा दी गई थी, तो ऑप्शन ए जो है वो सही हो जाएगा। यह दी गई थी 1950 में। तो दोस्तों आज की वीडियो में इतना ही। Thanks for watching, God bless you all.